Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि AutoCAD के अंदर अगर अभी भी आपके पास YQARCH आपने install नहीं किया है या फिर करते हुए आपको कोई प्रॉब्लम वहां पे फेस हो रही है तो उसका हम सोल्यूशन निकालते हैं। पहले ट्राई करते हैं नॉर्मली कैसे install करते हैं, और अगर आपको वो इशू आए जो मुझे भी इशू आ रहा था तो उसका सोल्यूशन क्या है उसके बारे में भी हम बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने YQArch को यहाँ पे install कर लिया है। अब आपको भी मैं समझाता हूं कि नॉर्मली कैसे करते हैं और इश्यू आने के बाद इसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे निकालते हैं। सबसे पहले चलते हैं हम गूगल पे और यहाँ पे लिखते हैं YQARCH download, और आपको YQArch में कोई स्पेस नहीं देना है। तो यहाँ पे आपको कुछ चाइनीज में ये आपको साइट आएगी, आप Y Q arch dot C N करके ये साइट है, आपको इसे ओपन करना है। और ओपन करने के बाद YQArch 6.7.4 होगा, आप इस पर क्लिक करें और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है 6.7.4, आपको इस पे क्लिक कर देना है। तो ये आपको पूछेगा कहाँ पे आपको सेव करना है, YQArch के नाम से, और आपको सेव कर देना है। जैसे आप करोगे आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा और ये पूछेगा कि आप इसे कीप करना चाहते हैं, ये इसे एज ए वायरस ले रहे हैं, तो आप इसे कीप करें और आपका software install हो जाएगा। आप ओपन करें इसे तो आपका कुछ एक रार फॉर्मेट में आप इस तरह से फाइल आएगी। आप इसे राइट क्लिक करें और एक्सट्रैक्ट टू YQArch पे क्लिक करें तो आपका एक फोल्डर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। एक सिंपल सा तरीका क्या है, अगर आपका हो जाता तो बहुत बढ़िया, कि यहाँ पे एक सेटअप मिलेगा 40 के बी का। आपको इस पे राइट क्लिक करके रन एज एडमिन करना है, यस करोगे। अगर ये install होना स्टार्ट हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आपके पास ये वाला इश्यू आ जाए तो प्रॉब्लम है, तो आप इसे कैसे install करोगे। तो इसको install करने का दूसरा तरीका बताता हूँ कि आप इसे कैसे install कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मैंने अपना भी YQArch यहाँ से अनइंस्टॉल कर दिया है ताकि आपको मैं install करके दिखा पाऊँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने सेटअप पे जाना है, जहां पे आपका सेटअप है। इस सेटअप को आप राइट क्लिक करके आप कॉपी कर सकते हैं और अपनी सी ड्राइव पे जाके आप यहाँ पे पेस्ट कर दें। पेस्ट करने के बाद इसे ओपन करें तो आपको ये सारी फाइल्स यहाँ पे मिल जाएगी। AutoCAD पे जाएं, राइट क्लिक करें, ऑप्शन पे जाएं, फर्स्ट आपको मिलेगा यहाँ पे फाइल, फाइल पे यहाँ पे प्लस पे क्लिक करें और यहाँ पे कुछ जो सपोर्ट फाइल्स हैं वो सारी नजर आएंगी। लास्ट वाली पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करके, नहीं पहले ऐड करना है और ऐड करने के बाद जैसे ऐड करोगे ब्राउज पे क्लिक करो और सी ड्राइव पे जाएं, यहाँ पे YQArch पे SYS है जो फर्स्ट वाला, आप इसे ओपन कर दें, ये फाइल यहाँ पे आ जाएगी। एक और ऐड करें, ब्राउज करें, उसके बाद दोबारा आप वहां पे जाएं, उसके बाद YQArch पे जाके फोल्डर में सबसे पहले फॉन्ट वाला फोल्डर है, इसको ओपन कर दें, ये आ जाएगा यहाँ पे। एक और ऐड करें, ब्राउज करें, दोबारा आप सी ड्राइव पे जाएं, और एक आप यूजर वन के नाम से ओपन कर लें। ये करने के बाद अप्लाई कर दो, ओके कर दो। ये करने के बाद जैसे आप अप्लाई ओके करोगे, आप अपने AutoCAD को रीस्टार्ट करो। जैसे मैं यहाँ पे रीस्टार्ट करता हूँ, जैसे आप AutoCAD को रीस्टार्ट करोगे तो ये आपको install के लिए बोल देगा। जैसे इस तरीके से आप ऑलवेज लोड पे क्लिक करो, फिर ऑलवेज लोड पे क्लिक करो तो आपका YQArch install हो जाएगा। बट प्रॉब्लम इज जो यहाँ पे लैंग्वेज आएगी वो चाइनीज या कुछ अलग तरीके से आएगी। आपको इस पे क्लिक करना है, फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है और इस पे भी फर्स्ट पे चले जाएं। जाने के बाद ये प्रोग्राम आपका ओपन होगा। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको लैंग्वेज करके, लैंग्वेज वन है, वन को जीरो कर दो यहाँ पे एंड फाइल पे जाके सेव कर दो एंड क्लोज कर दो। जैसे ही आप ये करोगे एंड ओके करोगे तो आपका यहाँ पे YQArch English language में शो हो जाएगा और आप देख सकते हो सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे install हो जाएंगी और आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना मत भूलें। अगर आपको और भी कोई डाउट आ YQArch से रिलेटेड या किसी भी और टॉपिक्स पे आप कुछ जानना चाहते हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।